CM nitish kumar बहुत दिनों पहले ही राजधानी पटना समेत कई ऐसे जिला मुख्यालयों को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए शपथ ले चुके थे। माना यह जा रहा था कि बहुत जल्द स्मार्ट सिटी के तर्ज तर्ज पर इन शहरों का क्या कल्प पलट जाएगा, विकास हो जाएगा, लेकिन अब तक अधिकारियों की अनदेखी की वजह से कुछ भी नहीं हो पाया हमारी नज़र से। लेकिन देखिए, जब यह nitish kumar जी को भी लगने लगा कि अधिकारियों के तर्ज पर ही सिर्फ स्मार्ट सिटी बनने लगा है, जनता की नज़र में ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, अब वो खुद मोर्चा संभाल रहे हैं, खुद इसका निरीक्षण करने आज पटना में निकल पड़े हैं। देखिए, यह नाला मंदिरी रोड का स्थिति है, ये नाला मंदिरी रोड कहलाता है, जहां पर nitish kumar भ्रमण करने पहुंचे हैं। यहां पर नाले के ऊपर रोड बनाया जाना है और इसका शिलान्यास आज खुद मुख्यमंत्री ने किया, आज इसका निरीक्षण किया। शिलान्यास कल ही शनिवार के दिन कर लिया गया था और कल शनिवार के दिन एक अहम बैठक भी बुलाई गई थी। उस बैठक में तमाम अन्य शहरों को लेकर के भी चर्चाएं की गई, लेकिन हैरानी तो तब हुई जब अधिकारियों के द्वारा किसी भी प्रकार का कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिला। इसी संदर्भ में अब nitish kumar खुद स्मार्ट सिटी वाले प्रोजेक्ट पर नजर रखने वाले हैं। इसी संदर्भ में नाला रोड मंदिरी में जाकर के इन्होंने आज निरीक्षण किया। लगातार हम तस्वीरों के माध्यम से यह खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, दिखा रहे हैं। लगातार आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं nitish kumar कैसे घूम घूम कर निरीक्षण कर रहे हैं, चीज़ों का जायजा ले रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं कैसे यहाँ पर क्या विकास किया जाना है और कितना इस पर विकास कर पाने में कितना टाइम लगेगा, क्या कुछ होगा, वो हम आपको आगे की खबर में ज़रूर बताएंगे। लेकिन फ़िलहाल इस तस्वीर के सामने आने के बाद सब चर्चाएं इस बात को लेकर ज़्यादा तेज हो गई है कि nitish kumar जब खुद निरीक्षण कर रहे हैं, उस दौरान nitish kumar कोई समय सीमा क्यों नहीं बता रहे हैं। अगर नाला इस नाले के ऊपर रोड बनाया जाना है जो मंदिरी इलाके में स्थित है, तो वो कब तक बना लिया जाएगा या महज ऐसे ही निरीक्षण कार्य चलता रहेगा? क्योंकि इससे पहले भी कई अन्य योजनाओं के अंतर्गत ऐसे नालों के ऊपर रोड बनाया जाना था। इससे पहले बाकरगंज में जो नाला था वहां पर भी आपको ऐसा रोड बनाया जाना था, उसका शिलान्यास 2019 में कर दिया गया था, लेकिन अब तक उस पर कार्य प्रगति पर भी नहीं है। कार्य संपन्न हो जाना अभी बहुत दूर की बात है, कार्य प्रगति पर ही नहीं आ पाया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना लेट लतीफ़े से बिहार सरकार चल रही है। दूसरी तरफ आज nitish kumar ने जैसे ही निरीक्षण किया, मीडिया में खबरें तो यह भ्रमण करने लगी, लेकिन सवाल अब भी वो जिंदा के जिंदा रह गए हैं जो ये जवाब तलाशने में लगे पड़े हैं। क्या होगा, कब तक होगा और कैसे होगा, इसका जवाब शायद ही अभी तक कोई दे पाया। देखिए, तस्वीरों के माध्यम से फिर से हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, नगर आयुक्त दीपक कुमार के साथ nitish kumar खुद बातचीत कर रहे हैं, खुद मुआयना कर रहे हैं और जायजा ले रहे हैं। सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद nitish kumar का क्या निर्णय रहता है वो देखना सबसे बड़ा दिलचस्प बात है।
देखना है आगे पटना को लेकर nitish kumar कितना बढ़िया फैसला लेते हैं, क्योंकि पटना के अन्य इलाकों में अगर आप चले जाएं, सरिताबाद, गर्दनीबाग के साइड के इलाकों में अगर आप चले जाएं तो वहाँ रोड आपको सही ढंग से नहीं मिलेंगे, टूटे फूटे हुए हालात में रोड मिलेंगे। यहाँ से बीजेपी विधायक संदीप चौरसिया का वो क्षेत्र आता है और उस क्षेत्र के ज़्यादातर रोड जो है वो हालांकि कार्य उधर जरूर प्रगति पर है। 2020 विधानसभा चुनाव में चौरसिया जी से हमने जरूर सवाल जवाब किया था। संजीव चौरसिया नाम है इधर के विधायक का, बीजेपी के टिकट पर चुनाव जीतकर दोबारा से आए हैं और अब उनका कहना था कि इस क्षेत्र का कायाकल्प पलटने वाला है, कार्य प्रगति पर नजर आ रहा है, चाहे कितना भी वक्त लगे लेकिन बदलने वाला स्थिति में जरूर है। देखना है कब तक बदल जाता है। यानी अगर राजधानी को स्मार्ट सिटी बना लिया जाता है तो अन्य वो उन शहरों को कब तक स्मार्ट सिटी बनाकर सरकार प्रोजेक्ट कर देगी, सरकार लाकर अवस्थित कर देगी जिसको सरकार ने चुना है स्मार्ट सिटी बनाने के लिए। फिलहाल आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.